Can you hear me now? दोस्तों, मेरे मित्र ने अपना पक्ष एक वक्तव्य में रखा है। मैं 370 की बात नहीं कर रहा हूं, बट मैं सीधा एक मुद्दा उठा रहा हूं कि कैसे खत्म किया है लोकतंत्र और कैसा बना दिया है हाल, कब करेगी भाजपा jammukashmir में लोकतंत्र का बहाल। ये सीधा एक मुद्दा है। कब तक आप रिमोट कंट्रोल सरकार चलाना चाहते हैं? आज 2014 के बाद वहां चुनाव नहीं हुए हैं जम्मू एंड कश्मीर में। 2018 के बाद 5 साल से जब चुनाव ड्यू थे नहीं हुए हैं। तो मैं ये मुद्दा उठाना चाहता हूं कि democracy not autocracy is the demand of every citizen of Jammu and Kashmir. Jammu and Kashmir has been run by a selected government for almost or over half a decade, not by an elected government. Why the BJP is afraid of an elected government? एक अजीब विरोधाभास है इस निर्णय में। निर्णय उच्चतम न्यायालय का है, हम सब नतमस्तक हैं इसके नीचे, लेकिन हमारा हक है नागरिक के हैसियत से आपके समक्ष स्टेटहुड के मुद्दे पे एक विरोधाभास बताना। वो विरोधाभास ये है कि एक तरफ तो ये कहा उच्चतम न्यायालय ने कि हम निर्णय नहीं करेंगे वैधता, वैलिडिटी कि आपने स्टेट को यूटी कैसे बनाया। स्पष्ट एक्सप्रेसली कहा है कि हम ये मुद्दा खुला छोड़ रहे हैं, हम ये निर्णय नहीं कर रहे हैं कि ये संवैधानिक रूप से वैध है या अवैध है कि आपने एक प्रदेश को यूटी बनाया। और दूसरी तरफ ये विरोधाभास है, बहुत गंभीर संवैधानिक विरोधाभास है। उन्होंने कहा कि जो आपने लद्दाख को प्रदेश से यूटी बनाया वो वैध है। अब मैं इसमें तकनीकी बात नहीं कर रहा हूं, मैं एक विरोधाभास बता रहा हूं। संविधान के अनुच्छेद 3 में आप किसी प्रदेश के एक हिस्से को यूनियन टेरिटरी बना सकते हैं, एक प्रदेश के कुछ हिस्से को दो प्रदेश बना सकते हैं, तीन प्रदेश बना सकते हैं। लेकिन एक कंडीशन है अनुच्छेद 3 में कि कुछ न कुछ भाग उसका प्रदेश रहना चाहिए, वो यूटी पूरा नहीं बना सकते आप। अब इस निर्णय में जो विरोधाभास है वो ये है कि आपने पूरे इलाके को यूटी बना दिया, दो अलग-अलग यूटीज, और एक यूटी के बारे में आपने कहा कि हम ये निर्णय अभी नहीं कर रहे हैं क्योंकि हमको आश्वासन मिला है कि निकट भविष्य में ये प्रदेश बन जाएगा वापस, जम्मू और कश्मीर। और दूसरे के बारे में कहा कि हम होल्ड कर रहे हैं कि ये वैध है। तो जब तक एक हिस्सा इस बड़े इलाके का प्रदेश नहीं है, जहां की लोकतंत्र गणतंत्र प्रदेश का है, तब तक अनुच्छेद तीन के अंतर्गत भी ये वैध नहीं हो सकता।